इस हॉल में हजारों बार आया हूँ लेकिन आज का जो मौसम है और आज का जो मिजाज है उसकी कोई तुल्ला नहीं है अगला पॉइंट ज़र अध्यान दें लुक लाइक अ सीओ नॉट अ सूपर स्टार भाई यह आप किसी फिल्म के स्टार नहीं हो आप एक कंपनी के बिजनस ओनर हो तो आपकी ड्रेसिंग आपकी परसिनलिटी आपकी बातचाल में वो ड्रेसिंग सेंस होना चाहिए लहजे में वो अंदाज होना चाहिए बत्तमीजी वाले शब्दों का उप्योग करेंगे तो जिन्दगी में आपके साथ कोई जॉइन नहीं करेगा जिन्दगी में आपके साथ कोई जॉइन नहीं करेगा मुझे एक ऐसी अप्लाइन के बारे में पता है जो अपनी डाउन लाइन कोई कहता है भाई मैं तेरी मदद किसी चीज़ से करूं या ना करूं बड़ आधी रा होगा कुछ, माफ करें मेरे शब्दो को, कुछ वायात लोग, उर्दू का अलफाथ है, बुरा निल लगेगा आपको, कुछ वायात लोग, ऐसे शब्दो का जो भी करतें, अब बहुत हो चुका, अब उमर हो गई है, बहुत काम कर लिया अब मैं 40 साल की उमर में रेटारिमेंट की तरफ हूँ अरे जिंदा क्यों हो उपर चले जाओ बात खतम होगी दोस्तों मैं 50 साल अगले साल टच करूँगा 50 years और मैं आप से कहूँगा अभी तो खेल शुरू हुआ है अभी तो पूरी दुनिया को बहरुप में लेकर आना है अभी तो पूरी दुनिया पर अपना रंग जमाना है जाना है इतनी दूर जिसके आगे रह नहीं है अगर आप grounded नहीं है अगर आपके अंदर passion नहीं है आप अगर select नहीं करना है ठीक से चीजों को और अगर आप सूपर स्टार बनके घर में बैड़ गए है दोस्तों मेरे पास क्या है वो इंपोर्टन नहीं है मेरे दुआरा आपके पास क्या है वो ज्यादा इंपोर्टन है आपको मोटिवेटर नहीं बनना है रोल मॉडल बनना है इंस्टिचूशन बनना है इंस्पिरेशन परसिनलिटी बनना है ताकि दुनिया आपको देखे और आपको कॉपी करे और कहे मैं इनके जैसा यह इंसे बहतर बनना चाहता हूँ तब आप डारेक्ट सेलिंग में सफल होते हैं मेरी बात पहुंच रही है तो रिस्पॉंस कीजिएगा मैंने ताली बजाने के लिए मना किया है का कि लास्ट मेरी बज़वाँगा या तो मेरी बज़ेगी आपकी बज़वाँगा अगले पॉइंट पर हम जाएंगे मैंने का कंपनी का कैटलोग कहा है टूल्स कहा है और प्रोड़क कहा है कैते सर वो तुम है घर में रखाया तो तुम मुझे अपना चेहरा दिखाने आए हो क्या तुम काय का धंदा करोगे काय का वेपार करोगे मैं इतने करोड कमा लूँगा इतनी गारियल अरे भाई तुम्हारा किटी नहीं है तुम्हारे साह जिस व्यक्ति के पास उसकी दुकान ही मौझूद नहीं है तो वो काय का धंदा करेगा मेरी बात मौच रही है आप ता आप हमेशा रेडी होने चाहिए बस में रेडी होने चाहिए ट्राम में रेडी होने चाहिए रिक्षा में रेडी होने चाहिए कुठपाफ पे रेडी होने चाहिए कहीं भी आपका पोटेंशियल नेटवरकर छुपा बैठा है और इसमें क्वालिटिकेशन की जरुवत नहीं है इसमें जादा बहुत बड़ी अस्मार्ट बनने की जरुवत नहीं है इसमें जरुवत है जुनून की जुनून केवल उस महिला की तरह जिसकी कहानी है मैं वीडियो पे बहुत ज़्यादा सुनता हूँ और बहुत बार अपने सेमिनार में मैंने जिक्र किया है जो चोथी क्लास पड़ी थी लेकिन एक दिन हजबन ने केवल ये बोल दिया बहुत तुम घर के खर्चे में थोड़ा कम पैसा मांगा करो क्योंकि उसने एक दिन ज़्यादा पैसा घर के खर्चे में मांग लिया था अभी मेरे मित्र स्पीकर ने महिलाओं की बाप की तो महिला को इतनी चोट लगी उसने का जिन्दगी भर जब तक सांस लोगी तुम से पैसे नहीं मांगूंगे और फिर उसने खोजना शुरू किया कि मैं ना पड़ी हूँ ना ज्यादा स्मार्ट हूँ लेकिन मैं क्या काम कर सकती हूँ उसकी एक दोस्त ने उसे डारेक सेलिंग से कनेट करवाया उसको कैटलोग दिया कैटलोग और उसको का बस तेरा एक ही काम है काफी हाउस में जा और लोगों से बोल ये दुनिया के बहतरीन प्रोड़क्ट है ये दुनिया के बहतरीन प्रोड़क्ट है दस लोगों से बोले एक दिन बड़े मंच पह उसको बुलाई गिया तालियां हजारो बज रही है उसके लिए और फिर जोन आइग कर था चैसे हमारे दीपक भाई कितनी बढ़ियां आइंकरी कर रहे हैं उसको मंच पह बुलाई गिया और मंच पह बुलाने के बाद उससे पूछा गया आपकी सफ पहलाओंगी नहीं, दूंगी, और फिर कभी नहीं मांगा मैंन। लोगों ने पूछा, पती को छोड़ दिया, उससे कब कमाल हो गया, ये मज़ा में हर महिना लेना चाहूंगी। लोगों ने पूछा कौन सा मज़ा, उस लेडी ने बोला, मेरे पती नौकरी करते हैं, और नौकरी वालों की प्रॉबलम है, दस तारीक तक सालरी खतम हो जाती है, ग्यारे तारीकों मेरे पास आते हैं, और आने के बाद कहते हैं, कुछ पैसे हो तो दे देना है। और मैं जब पूछती हूं कितने चाहिएं, और जब वो कहते हैं कितने दे सकती हो, और जब मैं पर्स से निकालकर उनको पैसे देती हूं, ये मज़ा हर महिने में लेना चाहूंगी, इसलिए मैं डाइवोर्स नहीं देना चाहूंगी। दोस्तों, आपके जीवन में आपके जीवन में यू करान होना चाहिए। आज रात को सोएं ना। आज रात को लिस्ट बनाएं। मैं डारेक्स सेलिंग के प्रोफेशन में क्यों हूँ और मुझे दस साल में कहां पहुचना है उसके लिए जरूरी है आपके टूल्स हमेजा आपके साथ रहें थोड़ा आगे चले और अगले स्लाइट पर हम जाएंगे और अगले स्लाइट पर हम जाएंगे और टॉक डेली रिक्रूट वीकली बस तो यह बिजनस लोगों से मिलने का है लोगों से बात करने का है जब मैं सेल्स में था जब मैं डारेक्स सेलिंग में था तो मैं सुबह 6 से 11 तक केवल मिलता था केवल मिलता था मुझे ना बोलना आता था ना कपड़े पहनने आते थे लेकिन अगर मै तो मेरा डेटा बेस रेडी नहीं होगा मेरा व्यक्ति का तनुभव यह है कि आप केवल सोशल मेडिया पे निर्वर रहे के इस बिसनस में चैंपिन नहीं बन सकते हैं नहीं बन सकते हैं केवल याद रखिएगा आपको लोगों से मिलना पड़ेगा आप कोंके घर जाना पड़ेगा तो यह मिलने का बिजनस या हलो करने का बिजनस रोच का है और अगर सफल होना चाहते हैं तो आपको वीकली रिकूट करने पड़ेगे क्योंकि अगर आप रिकूट नहीं करेंगे एक्जिस्टिंग टीम से बड़ी पैसा नहीं कमाया जा सकता है मेरी बात पहुंची तो जड़ा रिस्पॉंस कीजी दोस्तों यह 6-7 पॉइंट मैंने आपको बताए अब अन्तिम पॉइंट पर मैं आ रहा हूं उस पर धान दिजेगा लास्ट पॉइंट मैं आपसे बात करूँगा नेक्स स्लाइट प्लीज अग्ली स्लाइट आथ मिनट अभी भी बाकी है और एक बार विन्स्टन चर्चिल को स्पीच देने के लिए बुलाया गया और उनसे कहा गया आपके पास केवल दो मिनिट का टाइम है विन्स्टन चर्चिल लेका मैं एक मिनिट में अपनी बात पूरी कर सकता हूं और विन्स्टन चर्चिल ने कहा मेरी एक मिनिट की स्पीश है चाहे कुछ भी हो जाए उमीद मत खोना और हिम्मत नहारना थैंक य। बईरी मग्ड़ी सुझेन थैंक एक मिनिक बढ़े सुझेन खां़े सुझें चाहे प्रचिय बग्षारि क्रावे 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 विन्सटन कि य। एक मिनट बस एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट बस देखा है हमने भी जंदगी को करीब से याद है पोईट्री? सारी यूट्यूब पे अवेलेबल हैं देखा है हमने भी जंदगी को करीब से बात कुछ बंती नहीं सिर्फ नसीब से होते नहीं अर्मान पूरे खोकले रादो से और चलती नहीं जंदगी मरे हुए वादो से बाकी पोईट्री जो है वो यूट्यूब पे है सब्स्राइब भी करना और मेरे चैनल पर भी जाना ठीक है न चलती नहीं जिंदगी मरे वेवादों से कि मनजिल को पाना इतना असान नहीं है चलते हैं लोग मगर दिशा का ग्यान नहीं है भरे बड़े ऐसे लोग इस संसार में जो सांस तो ले रहे हैं पर भूमें भी जान नहीं है चमतकार तो चरीतर को याद रखना नेटवर्क मार्केटिंग के विजनस में चालू भाशा का इस्तमाल मत करना लोकट लोग इस्तमाल मत करना यक्यों कि 56 अच्छी बाते लोग भूछ जाएंगे एक बुरी बाते सारी जिंदगी वह याद रखेंगे आपकी भाषा आपका लेजा आपका अंदाज इतना खुबसूरत हो कि मरा हुआ आदमी भी खड़े हो कि आपको पपी करना चाहे कि मंजिल को पाना इतना असान नहीं है चलते हैं लोग मगर दिशा का ग्यान नहीं है भरे पड़े हैं ऐसे लोग इस संसार में जो सांस तो ले रहे हैं पर उन में भी जान नहीं है करना है चमतकार जो चरित्र को सूरज की तरह चमकाना होगा आती जाती सांसों में उस्सा का प्रवा लाना होगा और परिस्थिती अनकोल हो या ना हो खुद को मजबूत बनाना ही होगा